हेलो व्हाट्सअप दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? Career Bhai में मैं सिद्धार्थ एक बार फिर स्वागत करता हूं आप सभी का। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर आपको एक सक्सेसफुल trader बनना है तो उसके 10 थंब रूल्स क्या हैं। 10 ऐसी बातें हैं जो कि आपको ज़रूर याद रखनी चाहिए अगर आप एक एस्पायरिंग trader हैं, आप इसके इस फील्ड के अंदर कुछ बड़ा करना चाहते हैं, पैसा कमाना चाहते हैं, तो इन 10 बातों को आपको ज़रूर याद रखना चाहिए। कौन सी है वो 10 बातें बताऊंगा ज़रूर, लेकिन आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं, अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो भैया चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहली बात तो यह है कि आपको हमेशा कोई एक trading प्लान को फॉलो करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बस गट फीलिंग के ऊपर मुझे लग रहा है कि ये स्टॉक अच्छा कर लेगा तो मैंने उसके अंदर पैसे डाल दिए और बस होप कर रहा हूँ कि बस वो पैसे जो है वो मेरे फ़ायदे के साथ रिटर्न हो जाए। ऐसी बात नहीं चलेगी यहाँ पर। You need to have a proper plan और उसी प्लान से आपको स्टिक करना पड़ेगा। इसके अंदर कुछ सेट रूल्स होते हैं कि trader की एंट्री कब आपको करनी चाहिए, कब एग्जिट लेनी चाहिए, आपका मनी मैनेजमेंट कैसा होना चाहिए। उसके मुताबिक अगर आप चलेंगे तो आपका रिस्क फैक्टर भी कम होता चला जाएगा और एक सर्टन सम वे में आप आगे बढ़ते रहेंगे। आजकल की जो टेक्नोलॉजी है उसका इस्तेमाल करके आप एक और चीज़ कर सकते हैं जिसको कहा जाता है बैक टेस्टिंग। तो हर कोई जो है वो इस फील्ड में उतरने से पहले कुछ ना कुछ अपनी स्ट्रैटेजी लेके आता है, कुछ ना कुछ उसके दिमाग में होता है कि मैं केवल ए लिस्टेड कंपनी के ऊपर ही पैसा लगाऊंगा या मैं इंट्राडे trading करूंगा, इंटरडे trading करूंगा। तो कोई ना कोई उसका एक अपना नुस्खा होता है, कुछ एक अपना फंडा होता है, एक अपना प्लान होता है। तो उसको बैक टेस्टिंग करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। बैक टेस्टिंग के अंदर जो है वो किसी स्पेसिफिक कंपनी का पास्ट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है, आपका एक ओवरऑल प्लान क्या है, उसके हिसाब से आप पैसा लगाएंगे तो कितना पैसा जनरेट होने की आशंका है, कितने आपको प्रॉफिट मिल सकते हैं, ये सब कुछ टेस्ट करने के लिए बैक टेस्टिंग बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका मतलब ये है कि आपका जो business प्लान है उसको share market में एक्चुअली आजमाने से पहले उसकी पूरी टेस्टिंग की जाए, उसके अंदर के जो नुक्स हैं उनको पहले समझ लिया जाए, उसके अंदर कुछ खामियां हैं तो उसको सुधार लिया जाए और फिर आप trading में आएँ। तो उसको कहते हैं बैक टेस्टिंग। और जो चीज़ इसके अंदर आती है वो ये है कि आपने मान लीजिए एक प्लान बनाया, उसकी बैक टेस्टिंग की, वो प्लान वायबल है ऐसा आपको महसूस हुआ, आपने देखा कि वो चल सकता है, उसके बाद आप एक्चुअल trading में आए, लेकिन उसके बाद जो है वो आपको उसी प्लान के साथ स्टिक होना है, उसी को लेकर के आगे चलना है। भले ही उस प्लान से बाहर जा कर के आपके कुछ ऐसे ट्रेड्स दिख रहे हैं, कुछ ऐसे शेयर्स दिख रहे हैं जो कि ख़रीदने से आपको भले ही प्रॉफिट भी हो जाए, लेकिन ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं मानी जा सकती है because you are not following the plan, you are just following your gut feeling कि हाँ भाई इसमें थोड़ा सा दिख रहा है तो इसके ऊपर मैं जो है वो क्विक कुछ मनी चर्न आउट कर सकता हूँ, तो मैंने इसके ऊपर लगा दिया, कल कुछ और दिख गया उसके ऊपर लगा दिया, परसों कुछ और दिख गया उसके ऊपर लगा दिया। तो ऐसे जो है वो जितना ज़्यादा रिस्क आप लेते जाएंगे उतना ही ज़्यादा लूज़ करने का भी चांसेस बढ़ता चला जाएगा। भले ही इस मार्केट में ऐसा नहीं है कि सब कुछ ही सेफ है, आपको रिस्क लेना पड़ता है, लेकिन वो कैलकुलेटेड होना चाहिए। आपका अगर एक प्लान बन रखा है, उसके अंदर आपने सारे रिस्क को मद्देनज़र रखते हुए अपना एक प्रॉपर प्लान बनाया हुआ है, अपनी एक लिमिट बनाई हुई है, एक स्ट्रैटेजी बनाई हुई है, उससे बाहर जा कर के अगर आप कुछ चीज़ें कर रहे हैं तो फिर वो कैलकुलेटेड रिस्क नहीं होता है, फिर you are at high risk, मतलब कुछ भी हो सकता है, आपका पूरा पैसा डूब भी सकता है। इसकी वजह से you need to stick to the plan. अगली जो टिप इसके अंदर है, ये मैं कहता हूँ कि आपके माइंडसेट से जुड़ी हुई ज़्यादा है। तो वो टिप ये है कि आपको Trading को आपका एज अ business के तौर पर ट्रीट करना पड़ेगा। आपका कोई ये जॉब है या आपकी हॉबी है, इस तरीके से अगर आप ट्रीट करेंगे तो you will end up getting very discouraged और आप क्विट भी कर सकते हैं। तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि अगर आप इसको एज अ हॉबी के तौर पर ट्रीट करते हैं तो हॉबी क्या होती है? जो चीज़ आपको करने में मज़ा आता है। क्यों मज़ा आता है? क्योंकि वो चीज़ करने से आपको कुछ मिलता है, you feel like rewarded. तो Trading को अगर आप एज अ हॉबी के तौर पर वहाँ पर देखेंगे तो आप हमेशा ये चाहेंगे कि अभी मैंने ट्रेड कर लिया, अब मुझे इतना पैसा मिलना चाहिए, उतना पैसा मिलना चाहिए, और अगर वो नहीं मिलता है तो आप डिस्करेज हो जाते हैं, आपका इंटेंट पूरा नीचे चला जाता है, मोराल नीचे चला जाता है कि यार मैं बहुत ज़्यादा उम्मीदें ले लेकर के यहाँ पर आया था, मुझे लगा था कि ये करने में मुझे बहुत मज़ा आता है, लेकिन अब तो कुछ मज़ा आ ही नहीं रहा है, तो चलिए मैं छोड़ देता हूँ। ऐसी चीज़ हो जाती है। अगर आप इसको एज अ जॉब के तौर पर देखेंगे तो भी प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा, क्योंकि जॉब में क्या है कि जॉब भले ही कैसा भी चले महीना भर, लेकिन महीने के अंत में आपको पे चेक मिलना ही मिलना है, ये आपको मालूम होता है। तो आप अगर उसको एज अ जॉब के तौर पर ट्रीट करेंगे तो होगा ये कि आपका ट्रेड भले ही महीने भर कैसा भी क्यों ना चला हो, आपको महीने के एंड में ये एक्सपेक्ट होगा कि भैया मेरे पास इतने इतने पैसे आने चाहिए, और अगर वो नहीं आते हैं तो फ्रस्ट्रेशन होने लगेगी। आपको इस इसको जो है वो एज अ business के तौर पर रन करना है, और business जब आप करते हैं तब इसके अंदर प्रॉफिट भी बड़े आएंगे तो लॉस भी आ सकते हैं, कुछ रिस्क भी आ सकते हैं, कुछ दिन अच्छे हो सकते हैं, कुछ दिन बुरे हो सकते हैं। इन सभी को दिमाग में लेकर के आपको आगे चलना है। इसलिए मैंने कहा कि इसको एज अ business के तौर पर देखें और इसके अंदर ज़्यादा अपने इमोशंस को जो है वो डालने से परहेज़ करें, ज़्यादा से ज़्यादा कंट्रोल रखें अपने इमोशंस को और इसको एज अ business के तौर पर देखें। अगली बात है अप टू डेट रहना।
तो अप टू डेट रहना तो बहुत ही ज़रूरी है एक ट्रेडर को, क्योंकि उसके आसपास क्या चल रहा है, कौन से कंपनियों में उसने निवेश किया हुआ है, कौन सी कंपनियां ऐसी हैं जो कि मार्केट में नया नया अपना आईपीओ लेके आई हुई हैं, कौन सी कंपनी किसके साथ यहाँ पर अपने क्या कहते हैं कि कॉन्ट्रैक्ट्स कर रही है या कोई एमओयू साइन कर रही है, जो भी है उस सभी के ऊपर आपकी पैनी नज़र होनी चाहिए, क्योंकि इस हर एक चीज़ का असर मार्केट के ऊपर पड़ता है, उनके शेयर्स के वैल्यूज़ के ऊपर पड़ता है, यहाँ तक कि वेदर कैसा चल रहा है किसी स्पेसिफिक एरिया का, उसके ऊपर भी बहुत सारी चीज़ें निर्भर करती हैं। तो इसके लिए आप टेक्नोलॉजी का सहारा ज़रूर ले सकते हैं, रेगुलर न्यूज़ पढ़ना और साथ ही साथ जो अभी share market चल रहा है उसके लाइव अपडेट्स पाना, ये बेहद ज़रूरी है। कोई भी चार्ट्स आपको मिल सकते हैं, कई सारे एप्लीकेशंस इसके लिए आते हैं जिसके ऊपर आपको लाइव उसके जो है वो अपडेट्स मिलते रहते हैं, लाइव stock market का जो है वो पूरा चार्ट दिखता रहता है। तो ये देखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपको पता होना चाहिए कि share market में क्या हो रहा है, आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, कौन सी कंपनी कौन से कॉन्ट्रैक्ट साइन कर रही है, कौन सी कंपनी किस कंपनी में मर्ज हो रही है, ये सब कुछ आपको मालूम होना चाहिए। तो इसके लिए टेक्नोलॉजी आपको बहुत ही ज़्यादा हद तक यहाँ पर जो है वो मदद कर सकती है। स्मार्टफोन के आने से बहुत सारी चीज़ें आसान हो गई हैं। बस एक अच्छा इंटरनेट कनेक्शन और स्मार्टफोन जो है वो आपको बहुत सारी चीज़ों से जोड़ करके रख सकता है। अगली चीज़ ये है कि आपको आपकी trading कैपिटल को प्रोटेक्ट करना होगा। तो trading कैपिटल को प्रोटेक्ट करने से ये नहीं होगा कि आप कोई लॉस ही नहीं बनाएंगे। हर एक ट्रेड में लॉस होता है, प्रॉफिट होता है, लेकिन एटलीस्ट trading कैपिटल को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोटेक्टेड रखने से आप आपके लॉसेस को मिनिमाइज़ कर सकते हैं। या एक मैंने जैसे पहले कहा कि कैलकुलेटेड रिस्क ले सकते हैं। तो कैलकुलेटेड रिस्क जो है वो हमेशा से ही आपको अच्छे रिजल्ट दे सकती है बजाय एक ब्लाइंड रिस्क के। तो इसके लिए आपको आपका कैपिटल जो है उसको प्रोटेक्ट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगली चीज़ अगेन वही है, अगली टिप कि आपको जो है वो हमेशा एक लर्नर की तरह पर वहाँ पर रहना पड़ेगा। भले ही आपका business अभी जो है वो चार करोड़ का हो, पाँच करोड़ का हो या पाँच सौ करोड़ का हो, आपको जो है वो हमेशा से ही वहाँ पर एक लर्नर के तौर पर रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हमेशा नई नई चीज़ें सीख सीखते रहिए, अपने इर्द गिर्द क्या चल रहा है उसके बारे में जानकारी रखिए और इससे जो है वो अपने trading में अप्लाई करते रहिए। इसी को इवॉल्वमेंट कहते हैं, क्योंकि ये मार्केट भी जो है, stock market भी जो है, ये फील्ड जो है वो भी बहुत तेज़ी से बदल रहा है, इसके अंदर बदलाव बहुत तेज़ी से आ रहे हैं। तो अगर आपको उसके अंदर सर्वाइव करना है, वहाँ पर जमे रहना है, टिके रहना है, तो उसके साथ कदम से कदम मिलाना पड़ेगा, नई नई चीज़ों के बारे में जानना पड़ेगा, नए trading ट्रेंड्स क्या आ रहे हैं, जो निवेश करने वाले लोग हैं उनके अंदर क्या ट्रेंड्स अभी चल रहे हैं, कौन से शेयर्स में लोग ज़्यादा इंटरेस्टेड अभी हैं, तो इस सभी के बारे में आपको जो है वो जानना पड़ेगा। एक जो स्कैम 1992 जो आई हुई थी वेब सीरीज़, उसके अंदर का एक बड़ा अच्छा डायलॉग है कि share market के इमोशन को समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और बाकी चीज़ों को भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब आपको वो share market पता चलने लगेगा, उसकी एक रग आपको पता चलेगी कि भैया ये इस तरीके से चल रहा है, तब आप इसको ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ पाएंगे और लोगों को भी बड़े अच्छे तरीके से एडवाइस कर पाएंगे। बाकी इसी बहाने एक और चीज़ आपको बता दूं कि अगर आपको trader बनना है और आप लोगों के लिए भी उनके फंड्स मैनेज करना चाहते हैं तो फिर आपके पास एक तो सेबी के साथ रजिस्ट्रेशन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और लाइसेंस होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप एक ऐसे trader हैं जो कि केवल खुद के लिए trading करते हैं, बाकियों के लिए नहीं करते हैं, लेकिन बाकियों को अगर आप एडवाइस वगैरह दे रहे हैं कि आप ये शेयर ले लीजिए, वो शेयर ले लीजिए, तो वो इलीगल है। आपको अगर दूसरों को एडवाइस करना है, उनके फंड्स और इक्विटीज़ को मैनेज करना है, तो आपके पास सेबी का रजिस्ट्रेशन और लाइसेंस होना ज़रूरी है। अगली चीज़ है कि यहाँ पर जो है आप केवल उतनी ही चीज़ों पे रिस्क ले सकते हैं जितना लूज़ करना आप अफोर्ड कर पाएंगे। आपको हमेशा उसके अंदर के बेस्ट और वर्स्ट का भी ख्याल करना चाहिए। आपने किसी चीज़ के ऊपर जो है वो थोड़ी सी रिस्क लेकर के पैसा लगाया हुआ है तो वो लूज़ करने पर मेरा कितना पैसा जाएगा और क्या किसी और का पैसा है तो क्या मैं उसको रीपे कर पाऊँगा, इस सभी को दिमाग में रख कर ही आपको आगे जाना है। कभी भी यहाँ पर अगर आपके पास इनफ कैपिटल नहीं है तब ब्लाइंड रिस्क नहीं लेने चाहिए। साथ ही साथ अगर आपका कोई trading कैपिटल है तो वो पैसा जो है वो केवल उसी चीज़ के लिए रखना चाहिए। कभी भी आप ये नहीं कर सकते हैं कि उसके अंदर का पैसा है, मुझे किसी और चीज़ के लिए ज़रूरत पड़ रही है तो मैंने किसी बच्चे के कॉलेज के ट्यूशन के लिए वो दे दिया, स्कूल ट्यूशन के लिए दे दिया, या अपने वेकेशन के लिए उसका इस्तेमाल कर लिया। ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है। कुछ ना कुछ फिक्स कैपिटल आपके पास होना ही होना चाहिए। और जैसा कि मैंने बार-बार इस वीडियो के दौरान जिक्र किया है कि रिस्क अगर लो तो कैलकुलेटेड लो, और उसका ही ये एक पहलू है कि आप अगर रिस्क ले रहे हैं, आपको पता है कि it's a risk, लेकिन उससे फ़ायदा हो सकता है, लेकिन फिर भी अगर उसमें आपका फ़ायदा नहीं हुआ, नुकसान हुआ, तो क्या आप उतना नुकसान सहने की क्षमता रखते हैं? अगर उतना नुकसान सहने की क्षमता रखते हैं तभी उसके अंदर पैसा लगाएं, अन्यथा ना लगाएं। अगली चीज़ है कि आपकी जो मेथडोलॉजी है या आगे का जो आपका प्लान है, जो एक्सपेंशन का प्लान है, या जो कोई भी आपका एक बेसिक प्लान भी है, उसको आपको थोड़ा समय लेकर के सारे ट्रेड्स को पढ़ करके और सारी चीज़ों को स्टडी करके बनाना चाहिए। कई लोग यहाँ पर जो है वो इमोशन के बल पर खेलने की कोशिश करते हैं या होप के बल बलबूते के ऊपर जो है वो खेलने की कोशिश करते हैं। कुछ लोग इसको ऐसा भी मानते हैं कि this is just a gamble, इसके अंदर बस पैसा डालो और भूल जाओ, अगर आपकी नसीब अच्छा हुआ, आपका लक अच्छा हुआ तो वापस मिलेंगे, नहीं अच्छा हुआ तो पैसे जो है वो बर्बाद हो जाएंगे। ऐसा नहीं करना है।
बार बार जो चीज़ मैं कह रहा हूँ, कैलकुलेटेड रिस्क लेने हैं, सोच समझ करके पैसा लगाना है, सारे ट्रेड्स को स्टडी करके यहाँ पर आपको जो है वो अपना एक business प्लान बनाना है। तो ये अगर आप करेंगे तो आप आगे चल कर के जो है वो सर्वाइव हो पाएंगे। हो सकता है कि आपके गट फीलिंग के ऊपर या कोई आपको जो भी कुछ कह रहा है उसके ऊपर आप पैसा लगाएं, हो सकता है दो बार आप उसके अंदर से अच्छा प्रॉफिट कमा भी ले, लेकिन अगर आपको लॉन्ग टर्म में यहाँ पर सर्वाइव करना है तो आपका खुद का कोई एक मेथडोलॉजी होना चाहिए। उसको डेवलप करने के लिए आप अपना समय लें, मार्केट को यहाँ पर अच्छे तरीके से स्टडी करें, उसके अंदर के ट्रेंड्स को समझें और उसके हिसाब से अपने प्लान को बनाएं। और हमेशा इसके अंदर ये ज़रूर ध्यान में रखें कि एक प्रॉपर मार्केट समझने में, सारी चीज़ें समझने में वक्त ज़रूर लगता है। जो लोग बहुत ही ज़्यादा हरी में होते हैं, बहुत ज़्यादा रश में होते हैं, वो अक्सर आधी बात समझ के, सुन के और आधी बात सीख करके जाते हैं और ये जो है वो कुछ ना मालूम होने से भी ज़्यादा रिस्की होता है, क्योंकि आपको उसके अंदर की आधी ही बात पता, पता है, आगे की बात आपको पता ही नहीं है। तो इसकी वजह से एक चीज़ दिमाग में रखें, मान लीजिए आप कोई नया चीज़ को जो है वो एक्सप्लोर कर रहे हैं, किसी यूनिवर्सिटी में आप गए हैं, कोई नई चीज़ की पढ़ाई कर रहे हैं, तो ऐसी बात नहीं हो सकती है कि दो महीने में मैंने पूरा का पूरा सिलेबस ख़त्म कर दिया, ऐसी बात नहीं हो सकती है। आपको उसको टाइम देना पड़ता है, एक साल दो साल आप पूरा सिलेबस पढ़ते हैं, उसके ऊपर टेस्ट देते हैं, उसकी एग्ज़ाम्स देते हैं, उसके अंदर से पास करते हैं और फिर आपको डिग्री मिलती है। यहाँ पर भी कुछ ऐसा ही है, आप उसको स्टडी करेंगे करेंगे, उसकी Back-testing करेंगे, उसकी वायबिलिटी को देखेंगे और उसके बाद एक डिग्री जो हम कहते हैं वो होगी कि आप वहाँ पर जाकर के एक्चुअली सक्सेस होंगे। अगली चीज़ है कि हमेशा stop-loss मेथड का इस्तेमाल करें। तो stop-loss क्या है कि ये एक सर्टन सम अमाउंट होती है या परसेंटेज होता है जो कि पर ट्रेड या पर शेयर कोई भी trader जो है उतनी रिस्क लेने के लिए जो है वो रेडी रहता है, उससे ज़्यादा रिस्क आप ना लें। हमेशा stop-loss का अपना परसेंटेज जो है वो वहाँ पर तय करके चलें और उसके परे ना जाए। और इसी को कैलकुलेटेड रिस्क भी कहा जाता है कि हमेशा stop-loss मेथड का इस्तेमाल करें। तो अगर आपका लॉस भी होता है तो भी उतने सर्टन सम परसेंटेज तक ही होगा, उससे नीचे वो नहीं आएगा या उससे ऊपर वो नहीं जाएगा। तो ये आपको जो है वो लॉन्ग टर्म में बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद साबित होगा। और इसके अंदर आपको पहले से पता होगा कि अगर इस ट्रेड में मेरा लॉस होगा तो एग्जैक्टली मेरे कितने रुपए का लॉस होगा। अगर आप stop-loss मेथड का इस्तेमाल नहीं करते हैं, you have no idea कि आपके कितने पैसे उसके अंदर लगे हैं, ये तो आपको पता है, लेकिन उसमें से कितने अगर लॉस होता है तो मेरे जाने वाले हैं, ये आपको पता नहीं होगा। तो stop-loss में एटलीस्ट you know कि मैंने इतने रिस्क पर रखा हुआ है अपने आप को और अगर लूज़ करता हूँ तो इतने पैसे लूज़ करूँगा। तो ये एक काफ़ी सेफ तरीका है यहाँ पर आगे बढ़ने का।
कई लोग क्या करते हैं कि यहाँ पर stop-loss को कुछ ट्रेड्स के लिए मद्देनज़र नहीं रखते हैं क्योंकि उनको बड़े-बड़े प्रॉफिट्स दिखाई देते हैं। कई बार ऐसा भी होता है कि वो stop-loss बिल्कुल भी नहीं लगाते हैं, बस उसमें खेलते चले जाते हैं और they end up getting good profits. लेकिन ये भी अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। एक बारी को आपने stop-loss लगाया और उसके अंदर कुछ आपका लॉस भी हुआ, फिर भी वो आपके trading रूल्स के हिसाब से ठीक ही है, क्योंकि आपने वहाँ पर जो है वो भले ही कुछ लॉस जो है वो खुद के ऊपर खाया है, लेकिन फिर भी एक कैलकुलेटेड लॉस खाया है, एक जो कहते हैं हम कि अनलिमिटेड लॉस नहीं खाया है, कैलकुलेटेड लॉस खाया है। उससे आपने कुछ सीख ली, आगे चल करके आपने उसको भी सुधार लिया। आप अगर किसी <laughs> ट्रेड के अंदर विदाउट stop-loss जाते हैं, उससे कुछ जीत करके भी आते हैं, कुछ प्रॉफिट कमा करके भी आते हैं, still it's not a good practice, क्योंकि उससे जो है वो आपको लत लगती चली जाएगी कि भैया stop-loss की क्या ज़रूरत है, मैं अपने जो है वो ज्ञान के ऊपर या जो चीज़ें मैं सुन रहा हूँ उसके ऊपर बस लगाता चलूँगा और उससे प्रॉफिट कमाता चलूँगा। तो कुछ हद तक ये आपको ज़रूर आगे बढ़ाएगा, लेकिन एक बार अगर उसमें फटका लग गया तो बहुत बुरा लगेगा। अगली चीज़ है you should know when to stop. तो इससे मेरा मतलब ये है कि आपने एक trading प्लान बनाया हुआ है और आप उसको स्टिक करके आगे चल रहे हैं, लेकिन जितने losses आपने यहाँ पर एंटिसिपेट किए थे, जितने की अपेक्षा की थी, उसकी अपेक्षा और ज़्यादा losses हो रहे हैं और ये कंटिन्यूसली आपने ये ट्रेंड देखा हुआ है, तो फिर this is the time to stop. मैं ये मान सकता हूँ कि business की शुरुआत में कुछ losses हो सकते हैं, रिपीटेटिवली हो सकते हैं, लेकिन उसका परसेंटेज क्या है? अगर पहले लॉस के मुकाबले दूसरा लॉस और बड़ा हो रहा है, तीसरा उससे भी ज़्यादा बड़ा हो रहा है, तो क्लियरली ये business प्लान वर्क नहीं कर रहा है। अगर यही चीज़ उल्टी है कि पहली बार में आपने बड़ा लॉस किया, दूसरी बार में उससे थोड़ा कम लॉस आया, तीसरी बार में उससे भी थोड़ा कम लॉस आया, तो मैं ये समझ सकता हूँ कि आपका प्लान धीरे-धीरे क्यों ना हो लेकिन आगे बढ़ रहा है। लेकिन अगर यही चीज़ उल्टी है, लॉस बढ़ता ही जा रहा है, तो you need to stop. आपको उस business प्लान में कुछ ना कुछ जो खराबी है, जो कुछ कमी रह गई है, उसके ऊपर काम करना चाहिए, उसको सुधारना चाहिए और फिर trading करनी चाहिए। ये हो गया एक हिस्सा। दूसरा हिस्सा ये है कि अगर trader ही इनएफिशिएंट है तो भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। उसका भले ही प्लान बिल्कुल एक्सेलेंट है, लेकिन वो अपने प्लान को स्टिक करके नहीं चल रहा है, उसके मुताबिक नहीं चल रहा है, कुछ यहाँ पर stop-loss प्रैक्टिस नहीं कर रहा है और बहुत ज़्यादा अनकैलकुलेटेड रिस्क ले रहा है, या खुद के उसके कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स चल रहे हैं जिसकी वजह से वो अपने business पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा है, या trading कैपिटल का इस्तेमाल किसी और जगह पर हो रहा है, तो ऐसे में you need to stop.
अगर ऐसी कोई सिचुएशन आ रही है तो रुक जाइए। इसका मतलब ये नहीं है कि आपने कुछ महीनों तक, कुछ सालों तक ट्रेड नहीं किया तो आपका business ठप हो गया है, ऐसी बात नहीं है। आपने कुछ महीनों तक, कुछ दिनों तक तो वहाँ पर वक्त गुजारा है, आपके पास एक प्लान था, लेकिन अभी आपको कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम आ रहे हैं, इसकी वजह से आप रुके हुए हैं। तो उसके ऊपर से उभर करके आइए तो आपको आगे जो है वो और अच्छा करने का मौका ज़रूर मिलेगा। और आखिरी टिप जो इसके अंदर ये है कि हमेशा से ही एक बड़े picture को देखने की कोशिश करें। भले ही अभी कुछ स्टॉक्स आपने ख़रीदे हैं, वो आपने जिस कीमत पे ख़रीदे हैं उससे लो पे चल रहे हैं, लेकिन हमेशा बड़े picture को जो है वो सामने रखना चाहिए कि आने वाले समय में ये कंपनी किसके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने वाली है, आने वाले समय में इस कंपनी को कोई बड़ा कॉन्ट्रैक्ट मिलने वाला है क्या, या आने वाले समय में ये कंपनी किसी बड़े कंपनी के साथ मर्ज हो सकती है क्या। इस सभी के बारे में जो है वो स्टडी करते रहिए। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि ये कंपनी आने वाले समय में जो है वो कुछ बड़ा कर सकती है, then hold that stock, क्योंकि आने वाले समय में भले ही अभी वो स्टॉक कम पड़ रहे हैं या थोड़े से लॉस में चल रहे हैं, लेकिन वो पूरे लॉस भर करके भी आपको ऊपर कुछ प्रॉफिट हो सकता है। इतनी चीज़ें भी देखी गई हैं, तो इसकी वजह से हमेशा बड़े picture को ध्यान में रखना बेहद ज़रूरी है। तो दोस्तों ये थी कुछ टिप्स जो कि एक फर्स्ट टाइम trader को ज़रूर दिमाग में रखनी चाहिए और इनको अगर फॉलो करके चलते हैं तो इनको सक्सेस होने के चांसेस ज़रूर बढ़ सकते हैं। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। I hope ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, काम का लगा होगा। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। कुछ सवाल है तो नीचे लिख सकते हैं।